हेलो असामनेकूम, वेलकम तो मैं चैनल, I hope आप सब खायगत से होंगे और COVID-19 से एतियात के लिए आप सैनिटाइजर और मास्क यूज़ कर रहे होंगे आज इस पुड़क के पार में मैं आपको रिव्यू दिने जाया हूँ, गोल्ड फेशन मास्क हैं जो के आजवल बहुत ज़्यादा इन हैं और लोग इसको बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं अमोमन हम लोग जो पहले यूज़ कर रहे थे फेस मास्क ववगरा और शीट मास्क वो नॉर्मल शीट मास्क थे उसमें गोल्ड का कोई काम नहीं था जबकि इसको गोल्ड फेशन का नाम इसवज़े से दिया गया है कि इसमें गोल्ड के अदोर नाम काव सके की के लिए बहुत बहुत बढ़तरीन होते हैं हमाई सक्यन स्केल को नरिश करते हैं और अदोर हैल्दी बनाते हैं तो आज का जो हमारे प्रोड़क्ट है वह आपके सामने हैं आम देह सकते हैसी शीट मास्क की व्याम है प्लास्टिक की शीट है जिसके अंदर ये मास बंद हुआ है और ये गूल्ड कलर है आप चेक कर सकते हैं और इसके उपर सारी इन्फरमिशन दी हुई है इसके अंदर आप देख सकते हैं कि सीरम भी मुझूद है जब आप फेस मास यूज़ करेंगे तो उसके बाद आपने इस सीरम का अपने फेस पर लगा देने हैं अजिन जो हमारा शीक मास यूज़ करने का मेटड एफी होता है इसमें भी हम लोग थे पाहनाे है जाए खेब पर वूचेछ यूज़ रिख दो यूज़ कर लगा दो है मेरी चान में इसको यूज़ करने के लिए से ज़्यादा आप ना यूज़ करें क्योंकि ये थर्टी तू थर्टी फाइफ मिनिट में ड्राय होने शो हो जाता है और आपकी स्किन इसको बहुत अची तरह से अब्सुर्ब कर लेकर अपने ये शीच मास्क अपने फेस पर लग सेर्म होगा वो लेंगे और अपने फेस पर लगा लेंगे और हलका हलका सबने फिंगर से फेस को टैप करेंगे ताकि आपकी स्किन के अब्सुर्ब हो जाए अगर आप देखें तो ये फ्रांस के मास्क है पापलर जैपैन की नाम से है और अगर इसका हम लोग बैक साइड तो इन्होंने सारी चीज़ें इस पर मेंशन के हुए हैं गोल्ड बायो कॉलेजिंग पेशल मास्क और इसके बाद उन्होंने सारी मीचे इसकी बताई गए हैं स्पेस्फिकेशन क्या क्या हैं इसमें किस चीज़ के लिए यूज होता है आपकी स्किन को वाइट करने के आपकी स्किन को स्मूध करने के लिए सारी मास्क यूज किया जाता है इसके बाद डायरेक्शन आजाती है उन्होंने यूज करने का मेथड़ का बताई है और डायरेक्शन में उन्होंने का चैनल एंड राय यूज थे फैस फोर्ली ओपन इस फाल पैकेज अद अप्लाइ mask on your face gently press the mask on to your face to create a sun fit apply any excess bio collagen gel over your mask for better moisturizing effect wear the mask for 20 to 30 minutes remove the mask gently and follow with your routine facial okay all right and only for external use only avoid using it on a sunburn or scratch skin okay if you have sunburned or your skin is chilly or scratches or scratches you will not use avoid using on hypersensitive skin and if your skin is very sensitive is very sensitive then you do not use it because it is a little hard to do stop using if any irritation occurs if you have irritation if you have irritation then try to remove it keep out of reach from children obviously you do not use it because you will tell us how to do it and you can see that this expiry date is mentioned which is 2022-515 मतलब यह दो हजार बाइस में एक्सपायर हो जाएगा और 24 मॉंकी इसकी वरेंटी भी है वाव अगर अगर इसका देखा जाए तो इसका नेट वेट है 60 ग्राम सो आज की मीडियों आपको कैसी लगी मुझे बताईगा इसका रिजल्ट यूज करने के बाद आप मुझे जरूर इनफॉर्म कीज़ेगा कि आपकी स्किन पर इसकी कैसे एफिल्टी है मुझे तो इसके बहुत अच्छे रिजरंट में शरेंगों और बहुत फेम दूँक्र मास्क है कि यूज करते हैं और अपने स्किन को अच्छा रखना चाते हैं मॉस्चराइज रखना चाते हैं छो इसे हमारे आँकल के मोसम में विंटर में हमाई स्किन दल हो जात Coursehhhh कारी अपने माउस करें यह बहुत है यह बहुत भी बीडियों होना, यह अन्धाजा होगा कि यह इसे अच्छा कि जा अपने अपने ऐसी बीडियों में कही तैसी दोटक्ट और सिधने और यहाँ दोटक्ट orphan के साथ kepada जब तक करे लिए मज़े इजाज़ चैनल को सब्सक्राइब करना माम भूल इज़िए गुलिए गार मेरी weडिये को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेर चैनल को अपने फ्रेंड और फेमरी मेंबर से शियर कीजिएगा thank you so much I love it